हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका comicsworld पर। और आज हम देखेंगे chachachaudhry की एक बहुत ही बेहतरीन और मज़ेदार कॉमिक्स जिसका नाम है chachachaudhry aur film star. दोस्तों ये बहुत ही पुरानी कॉमिक्स है, तो इसका थोड़ा प्रिंट भी गड़बड़ हो गया है। तो चलिए शुरू करेंगे chachachaudhry aur film star. बहुत ही अच्छी कॉमिक्स है दोस्तों, वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें दोस्तों। तो शुरू करेंगे आज की कहानी chachachaudhry aur film star. Film director B B Babra. ओह, मेरी एक दर्जन फिल्में, एक म्यान में तीन तलवारें, प्यार की पतंग, हसीना और कौआ म्यूजिकल, डिस्को और खिसको वगैरह एक के बाद एक फ्लॉप हो गईं। कहीं मैं दिवालिया ना हो जाऊं। सिगरेट भी खत्म हो गए, बिना इनके मैं आइडिया नहीं सोच सकता। बुद्धू, नुक्कड़ के चौरसिया पान वाले से एक पैकेट सिगरेट लाना। साहब, उसने कहा है कि जब तक पहले इक्यावन रुपये चालीस पैसे नहीं चुकाते आगे उधार बंद। साहब, आप एक फिल्म टार्जन पर बनाइए। आज की पब्लिक मनोरंजन चाहती है। टार्जन की बहादुरी के कारनामे, उसका जोखिम भरे जंगल में रहना, शेर और चीते से लड़ना, एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर छलांग लगाना, यह सब देखकर दर्शक चकित रह जाएंगे। वाह, क्या आइडिया है बुद्धू। मैं तुझे तरक्की देकर बावर्ची से अपना असिस्टेंट डायरेक्टर बनाता हूँ। आज तुम्हारा नाम आज से बुद्ध कुमार होगा। लेकिन टार्जन का रोल कौन करेगा? आज के टॉप स्टार तूफान खान। क्या वह मान जाएगा? क्यों नहीं, आजकल मक्खनबाजी का ज़माना है। हम आधा किलो अमूल बटर ले जाएंगे। मैं कपड़े बदल कर आया। एक जगह, आह, खिड़की जाम हो गई है, खुल नहीं रही। साबू रुको जरा, यह खिड़की खोल दो। चलो झिंगुर भान, झटका देकर खींचने से यह खुल जाएगी। झटका, ओह, ये तो खिड़की ज़्यादा ही खुल गई। चलो चाचा जी उधर। हाँ बुद्ध कुमार, अब तुम असिस्टेंट डायरेक्टर लगते हो। बैठो चलें। हीरोइन किसे बनाओगे? बाकी कलाकारों का चुनाव तूफान खान से डेट्स मिलने के बाद करेंगे। यही एक स्टार है जो सबसे ज़्यादा व्यस्त है। यह रहा उसका बंगला। चले जाओ, फिल्म डायरेक्टरों को देखते ही मुझे शूट करने के ऑर्डर हैं। साहब के पास इतनी फिल्में हैं कि आगे वह कोई फिल्म साइन नहीं कर रहे। हमें पिछले दरवाजे से अंदर घुसने की कोशिश करनी चाहिए। तूफान खान को साइन करना ज़रूरी है, वह बड़ा काम है। पीछे का दरवाज़ा इधर है। बाप रे, यहाँ तो ज़्यादा कड़ा पहरा है। वह इसलिए कि आजकल हर कोई पिछले दरवाजे से ही अंदर घुसना चाहता है। बुद्ध कुमार, अब क्या होगा? हिम्मत ना हारो साहब, फिल्म स्टारों को ऑटोग्राफ देने का बड़ा शौक होता है। भेष बदल कर तुम यह काम आसानी से कर सकते हो। ठीक है।
कहो, कहीं पहचान तो नहीं लिया जाऊंगा? अब तो मुझे भी तुमको पहचानने में मुश्किल हो रही है। लाखों का चहेता स्टार तूफान खान। तशरीफ़ रखिए साहब। रुकिए जनाब, मैं आपका फ़ैन हूँ। लो, मैंने अपने ऑटोग्राफ कर दिए। तूफान खान, मैं फिल्म डायरेक्टर बीबी बाबरा हूँ। तुमने मेरे कॉन्ट्रैक्ट पर दस्तखत दस्तखत किए हैं। ड्राइवर, गाड़ी स्टार्ट करो, उनको पकड़ना है। हम अपनी कार वहीं छोड़ आए हैं। परवाह नहीं, फिल्म हिट होगी तो कई कारें आ जाएंगी। सर, कार आगे नहीं जा सकती, सड़क के बीच खराब ट्रक खड़ा है। अब क्या होगा? आपको ट्रक के पार जाना है, मैं आपकी कार ट्रक के ऊपर से उधर रख देता हूँ। देखो, उसने कार को उठा लिया, वह कितना ताकतवर है। अगर यह आदमी टार्जन का रोल करे तो फिल्म गोल्डन जुबली मनाएगी। तुम ठीक कहते हो। तूफान खान, मैं यह कॉन्ट्रैक्ट फाड़ता हूँ, मुझे ड्राइंग रूम टार्जन नहीं चाहिए। मुझे अपनी फिल्म के लिए असली हीरो मिल गया है, सौ फीसदी टार्जन। सर, जो आप चाहते थे वो हो गया, कॉन्ट्रैक्ट खत्म हुआ। बेवकूफ़, फिल्म को ठुकरा देना अलग बात है और फिल्म से निकाल दिया जाना अलग। यह मेरी बेइज्जती है। पैकअप के घर चलो। हाँ। तुम्हारा साथी मेरी फिल्म में हीरो का रोल करेगा, तुम्हें कितना मुआवजा चाहिए? बस दो वक्त की रोटी। वह तो सस्ते में मान गया। उसकी पहली फिल्म है ना, एक्टरों के दिमाग बाद में बिगड़ते हैं। पैकअप का घर वह अंदर ही होगा। पैकअप, तुम्हें बीबी बाबरा की फिल्म रोकनी है। तूफान खान, तुमने विलेन का रोल करना कब से शुरू कर दिया? यह वक्त मजाक का नहीं, यह उठाओ बीस हज़ार रुपये। बाबरा की फिल्म नहीं बनेगी। पैकअप, हम कहाँ जा रहे हैं? जंगल में, वहाँ फिल्म की आउटडोर शूटिंग है, हीरो की पसलियाँ तोड़नी है। सीन है, शेर हीरोइन को खाने के लिए झपटता है। टार्जन दूर पेड़ पर बैठा है, हीरोइन की चीख सुनकर आता है और शेर से लड़ता है। मैंने पेड़ की शाख को थोड़ा काट दिया है ताकि जब टार्जन उस पर झूले तो गिर पड़े और छः महीने अस्पताल में बिताए। एक्शन! आ, और ये टार्जन झूलता हुआ आता है और एक डाल से दूसरी डाली पर जाता है। तभी टूटना, धड़ाक, आऊ, वाह, सीन में कॉमेडी का पुट आ गया। तूफान खान, मैं नाकाम रहा, अब यह काम मुझे खुद करना होगा। शूटिंग की लोकेशन पर जाकर मैं कैमरा तोड़ दूंगा, जितनी उसमें फिल्म होगी बर्बाद हो जाएगी। इस काम के लिए रात उपयुक्त है। कैमरामैन अपने टेंट में सोया होगा। हाँ, यही है उसका टेंट। <clears throat> संदूक में कैमरा नहीं है, अलमारी में भी नहीं, वह गया कहाँ?
अरे कैमरा तो बाहर लोकेशन पर ही है, बेवकूफ़ भूल गए होंगे। मैं पत्थर मारकर इसे चकनाचूर कर देता हूँ। हैं, कैमरा ऊपर उठ गया? यह कोई कैमरा ट्रैक तो नहीं? नहीं, मैंने इसे तार से बांध रखा है। तुम्हारे भेजे हुए आदमी को जब पेड़ की शाख काट कर कामयाबी न मिली तो मुझे उम्मीद थी कि तुम्हारा अगला कदम कैमरे को चुराने का होगा। chachachaudhry का दिमाग कंप्यूटर से तेज चलता है। हाँ भाई। एक सर्कस के खेमे पर मास्टर हंटर बंटर उदास क्यों बैठे हो? डायरेक्टर बीबी बाबरा ने अपनी फिल्म की शूटिंग में हाथी किराए के लिए मुझे 500 एडवांस दिए थे, मगर आज हाथी बीमार पड़ गया। तुम वह पिंजरे वाला हाथी क्यों नहीं ले जाते? वह कल ही जंगल से पकड़ा है, गुस्से में पागल है, किसी को मार डालेगा। साहब आपका फ़ोन है। आया। यही मौका है, यह जंगली पागल हाथी लेकर उड़ जाता हूँ। हाथी को टार्जन फिल्म की लोकेशन पर छोड़ दूंगा, सबको कुचल डालेगा। उफ, अगला सीन तैयार है, मगर वह सर्कस का हाथी नहीं आया। जाओ। ई ई ई ई, वाह क्या नेचुरल एक्टिंग है। कैमरामैन शॉट लो। बचाओ। स्क्रिप्ट में यह सीन तो नहीं लिखा है। हो हो, हीरोइन मर गई तो फिल्म ठप। ई ई ई ई ई, धप। शुक्र है मैं घास फूस पर गिरी। धड़ाक कट। बचाओ। नर्स, मैं कितने दिन अस्पताल में रहूंगा? कम से कम चार महीने। फिल्म स्टार तूफान खान के बंगले पर प्रोड्यूसर्स। तूफान खान ने मुझे जो डेट्स दी थी उनका क्या हुआ? मेरी फिल्म रुकी पड़ी है, मुझ पर लाखों का ब्याज चढ़ गया है। वह कई महीने तक शूटिंग करने के काबिल नहीं, मैं तबाह हो गया। चार महीने बाद, मिस्टर खान अब तुम ठीक हो, घर जा सकते हो। Thank you doctor. Driver, क्या खबर है? सर, बीबी बाबरा की फिल्म टार्जन पूरी हो गई है, आज उसका प्रीमियर शो है। आपके लिए उन्होंने निमंत्रण का पास भेजा है, सीधा थिएटर चलो। हैं, दर्शक ऑडिटोरियम में जाने के इतने उत्सुक हैं कि मुझ जैसे स्टार की तरफ देख भी नहीं रहे। रुकी, भीड़ इतनी उमड़ पड़ी है कि सारे फ्री पास रद्द कर दिए गए हैं। मैं यह फिल्म हर हालत में देखना चाहता था। जरूर देखोगे, काली टिकट वाला जो है। पाँच का पच्चीस में लो। क्यों, टिकटों की ब्लैक हो रही है? हवलदार, ब्लैक में टिकट बेचने वाला और ख़रीदने वाला दोनों अपराधी हैं और ये दोनों हवालात में बंद हैं भैया। कुछ दिन बाद अखबार, टार्जन सर्वश्रेष्ठ फिल्म घोषित।
चाचा जी, अपने घर के आगे लाइन कैसी? साबू, यह प्रोड्यूसर्स हैं जो तुम्हें अपनी फिल्मों के लिए साइन करना चाहते हैं और ये रुपयों से भरा बैग लिए हैं सबके सब। तो साबू तो हीरो बन गए भैया। कहानी कैसी लगी आप बताना ज़रूर। चलिए हम अगली कहानी देखें। तो अगली कहानी है दोस्तों फिल्म actress. सारा दिन निठल्ले बैठना और चाय पीना, बस यही काम रह गया तुम्हारे लिए। दूसरों के झगड़ों में यूं ही अपनी टांग अड़ाते रहेंगे, ना अपने घर की फिक्र है ना बीबी की। अजी कान खोल कर सुन लो, अगर मकान की मरम्मत ना हुई तो छत बरसात में छलनी की तरह टपकेगी। chachachaudhry जब तक घर में रहता है बेचारे को बीबी की जली कटी सुननी पड़ती है। अब यह रुई कानों से निकाल दूं। साबू, कहाँ से आ रहे हो? रेलवे स्टेशन से। दो चार टन लकड़ी मालगाड़ी में चढ़ानी थी। वहीं बम्बई की फिल्म actress गुलगुल बानो आपका पता पूछ रही थी। फिल्म actress, नक्षत्र अच्छे नहीं है। भागो चौधरी, रुको। शुक्र है जान बची। लोग गुलगुल बानो के पीछे भागते हैं, मुझे तुम्हारे पीछे भागना पड़ा। क्या चाहती हो? तुमसे शादी। बम्बई के फिल्म स्टार्स, डायरेक्टर्स और प्रोड्यूसर्स सब मेरे पीछे दीवाने हैं, लेकिन औरत का दिल गोरख धंधे की तरह रहस्यपूर्ण है। आया तो तुम्हारे पर, मर गए। क्यों? बानो, मैं पहले से शादीशुदा हूँ। तो तुम दो बीवियाँ रख लो। एक ने ही मेरी हालत पतली कर रखी है, दूसरी बीवी ना जाने मेरा क्या हाल करेगी। ओह, यह कागज़ कैसा ऊपर से उड़कर आया है। इस चिट्ठी पर स्वास्तिक बना है और कुछ लिखा है। शायद देवताओं ने यह चिट्ठी भेजी है। पढ़ो। बेवकूफ़, अगर पढ़ी लिखी होती तो क्या मैं फिल्म लाइन में जाती? लाओ मैं पढ़ता हूँ। लिखा है यह शादी अशुभ होगी। अच्छा, अगर हम इस चेतावनी की परवाह ना करें और शादी कर लें तो तुम्हारी सारी फिल्में फ्लॉप हो जाएंगी और जिन फिल्मों में तुम हीरोइन का रोल कर रही हो वे सारी श्रीदेवी के पास चली जाएंगी और तुम्हें माँ या दादी के रोल करने पड़ेंगे। नहीं, मुझे बम्बई की गाड़ी पकड़नी है। chachachaudhry, मेरी चिट्ठी उड़कर इधर आई है। पंडित राहु केतु, जिस पर स्वास्तिक बना है, क्या यही है वह? हाँ, डिब्रूगढ़ में एक शादी होने वाली थी, लेकिन लड़का मंगली निकला, इसलिए शादी रोकनी पड़ी। तो दोस्तों आज की कॉमिक्स यहीं तक। और भी दो कहानियाँ थीं लेकिन वो अगले वीडियो में डालेंगे क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबा खिंच जाता। तो आप लोग वीडियो देखते रहें और चैनल पर बने रहें दोस्तों। चलते हैं, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।